दोस्तो इस वीडियो में हरियन जी के के जील से संबंदित और दोस्तो किर्सी से संबंदित पिरसन करेंगे कौन सी किर्सी कहाँ पर की जाती है कौन सी पैदा कहाँ पर सबसे अधिक होती है और दोस्तो जील के जितने भी सारे most important है hard level के पिरसन है वही करेंगे इस वीडियो मे और दोस्तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई तो पिली चैनल जरूर सस्क्राइब कर देना और दोस्तो इस वीडियो को ज़ाद से ज़ाद सेयर कर देना साथ के साथ बैला आइकन वाला बटन जरूर प्रेस करें भविश्य में हम कोई वीडियो अप्लोड करेंगे तो उसका सीधर नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा दोस्तो मेरा पहला प्रिशन है आप सभी के लिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं हर्याना की सबसे बड़ी जील कौन सी है दोस्तो इसका जो सही आंस्वर है दमदमा जील हर्याना की सबसे बड़ी जील है और दोस्तो यह जो दमदमा जील है आपकी यह कहां पर है गुरुगराम के अंदर है अगला प्रिशन हर्याना की प्राकृतिक पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है दोस्तो प्राकृतिक पानी की सबसे बड़ी जील है जो आपकी भिंडावास और दोस्तो यहाँ पर भूरे हंस पाये जाते हैं एक वन्यजीव अभ्यारन है वहाँ पर भूरे हंस मिलते हैं कहाँ पर भिंडावास में वन्य जीव अभ्यारन में जबकि प्राकृतिक पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है भिंडावास सबसे अधिक प्रियाटक किस जील को देखने के लिए आते हैं दोस्तो इसका जो सही अंस्वर है बढ़कल जील को देखने के लिए सबसे अधिक प्रियाटक आते हैं दोस्तो सन्नी हित जील है ये कुरूच हितर के अंदर है इसे साथ नदियों का मिलन सतान भी कहा जाता है दस्मी सतावदी में किस जील का निर्मान किया गया दोस्तो दस्मी सतावदी में फरीदाबाद के अंदर सूरजकुंड जील जी हाँ दोस्तो सूरजकुंड का मेला लगता है वहाँ पर एक मयूर जीला उसके अंदर इसी को सूरजकुंड जील के नाम से भी जाना जाता है हरियाना में किस जील को खूनी जील के नाम से जाना जाता है दोस्तो ये बड़ बाड़ी है बड़ नहीं है बड़ वाड़ी जील है ये कहाँ पर है फरिदवाद के अंदर है इसे खोनी जील के नाम से जाना जाता है अच्छा प्रिसन है इसके ज़्याद चांसा है एक्जाम में आने के अगला प्रिसन हरियाना के किस जील में भटकती हुई दुखी आत्मा को सांथी मिलती है दोस्तों ये प्राचीन समय की जील है ये कहावत है प्राचीन समय की जो भटकती हुई आत्मा है जिनका कुदरत के बिना वैसे किसी जैसे मान के चलें एक्सिडेंट से किसी का देहंत हो जाता है तो जो बटकती हुई आत्मा है जो बिना सरीर के अपने समय पर मरने से पहले जिनका देहन्त हो जाता है उनको सनीत जील में कुरूचेत की जील है उसमें सांती मिलती है उनका यहाँ पस एक पिरकार से तरपन किया जाता है अगला पिरसन कोटला जील कहां पर है दोस्तों यह कोटला जो आपकी है, ये मेवात के अंदर है, अच्छा पिरसन है, यहां से एकजामिया, कई बार पिरसन पूछा गया है, और मेवात को नुह भी कहते हैं, टिकरताल जील कहां पर है, दोस्तों टिकरताल आपकी पंचकुला में है, कोटला, मेवात और पंचकुला है, जो आपकी टिक यह प्रसन अग्जाम में किई बारक पूचा गया है, और ढरक पर के अंदर दोस्तो दोस्तो दोस जील आपकी फरिदवाद के अंदर है दोस्तो अगर आप सभी को वीडियो पसंद आए तो तो पिल् Cat के अंगर द से जादा से जाधा सेइर कर देना हरिया न आंसा एकजाम में पूछे जाने के चक्रविर्ती जील का पर है करनाल के अंदर है संगेल जी हाँ संगेल यह थोड़ी सी दिक्कत हो जानिया जिक गलप लेकिजाता है इसके लिए और दोस्तों संगेल के साथ उजीना जील भी यही पर आया। में बात के ऐंदर कौन से उजीना जील संती है けगन्ना और मिर्च हरियान में स dal सिरthing का होती है दोस्तों फसल से संबंदित पर आएंगे इस्वीडियो में दोस्तोंसों सबसे अधिक होती है यवना नगर के अंदर सबसे अधिक होती है अगला पिर्षन जोर सबसे अधिक हरियान में कहा पर होती है रोहतक के अंदर जोर सबसे अधिक होती है मक्का सबसे अधिक हरियान में पंचकुला के अंदर मक्का सबसे अधिक होती है दोस्तो अच्छे पिर्शन है अच्छा लेवल करा रहे हैं आप सभी के लिए अच्छे से तैयारी करा रहे हैं अगरा पिर्शन प्याज हरियाना में सबसे अधिक कहा पर होती है दोस्तो प्याज हरियाना में सबसे अधिक अंदर होती है नेक्स्ट पिरसन केला और सेब हरियाना में सबसे अधिक अधिक होता है हल्दी हरियाना में सबसे अधिक होती है अगर अमबाला ना मिले तो अप्सन में यम्ना नगर मिलेगा द्यान रखना आप सभी को अगरा पिरसन गेहुं का कटोरा किसे कहा जाता है दोस्तों गेहुं का कटोरा सिरसा जले को कहा जाता है और गेहुं की कटोरी हरियाना चावल का कटोरा सौनिपत और धान का कटोरा करनाल फलो में सबस्यादी कुत पादन किसका होता है तोस्तो फलो में सबस्यादी कुत पादन आम का होता है आम सबस्यादी कुत पादन किसका होता है जबकि आमों का मेला पिंजोर पंचकुला में लगता है 1992-1993 मेला लगता आ रहा है अगला पिरसन मसालों में सबसे अधिक उत्पादन किसका होता है दोस्तों मसालों में हरियाना में सबसे अधिक उत्पादन हल्दी का होता है नेक्स पिरसन फूलों में सबसे अधिक उत्पादन किसका होता है गलोडियस भी बोलते हैं से ये सबसे अधिक फूलों का अतुपादन हरियाना के अंदर होता है अगला पिरसन फलों से संबंदित मंजियारा योजना किस देश के सायोग से लगाई गई दोस्तो फलों से संबंदित मंजियारा योजना इजरायल के सायोग से सिर्सा में लगाई गई है जो मंजी आरा योजना जो सरसहा में चला गई लेकिन हर्यास से सबनाख़ हो गया मैं हर्यान में अंत्राश्टिय से मंडी कहां रॉप्त की अंद़ है ज्त lies एक कला की जाएगी दोस्तों ऑम ध्यान प्रॉप और क की लियांक 누्या'm के अंदर रहा है और नेक्स्ट पर्शन अंतराष्ट्य मंणृ कहा सितापित की जाएगी दोस्तो एस मैं मंडी गन्हा और सोनी पत के अंदर स्ताफित की जाएगी। दोस्तों olması सिटावदी के बात कि बात हो रही है सबसे बड़ी मंडी बनाई जा 19 सताबदी में खेतों की जुताई किस वार से की जाती थी दोस्तों 19 सताबदी में खेतों की जुताई सौंबार से की जाती थी और 18 सताबदी में बुद्धवार से दोस्तों मैंने इस वीडियो में आप सभी को बहुत जल्द अच्छे अच्छे प्रसंद करा दी हैं और दोस् सब्सक्राइब करें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्याजी ज् Еще तैयारी कर सके और दोस्तों मैंने हरया जी कि के कि சे 28-39 वीडियो अप्लोड कर दी हैं अगर किसी भाई ने वह वीडियो नहीं देखी हैं हाड लेवल के तो वह जरूर देख लेए प्ले लिस्ट में आपको पूरी वीडियो मिल जाएंगी वहाँ पर प्ले लिस्ट में हमने सारी वीडियो डाल रखी हैं जैसी आप हमारे चैनल पर जाएंगे वहां से आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी और सभी वीडियो मोस्ट इंपोटेंट है आने वाले एक्जाम के लिए दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपके लिए बस यही प्रिसंद कराए हैं और आसा करता हूँ आप सभी को यह प्रिसंद जरूर पसंद आते हैं हमने आपकी हरियन जीके की हार्ड सीरिज भी स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि आने वाले समय में एक्जासी के बहुत सारे एक्जाम आने वाले हैं दोस्तो आज के पेपर में भी न्यूज जाई है कि 21,22,23 और 29 तारीकों फरवरी में पेपर होगा इसलिए जो सेंटर से आपका एक बार धन्याबाद करना चाहता हूं धन्याबाद